हेलो भाइयों, इस वीडियो के अंदर अपने पर बात करेंगे जो आज के दिन यहाँ पर ECS T10 Portugal का पहला मैच होगा जो खेला जाएगा ओइरास और फ्रेंडशिप सीसी के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी की पूरी जानकारी दूंगा, बस आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो जो है लास्ट तक वॉच करना है, आपको एक एक चीज यहाँ पर क्लियर हो जाएगी। तो भाइयों ये जो मुकाबला स्टार्ट होगा दोपहर में ढाई बजे, मैच जो है सेम वेन्यू पर खेला जाएगा और ये होने वाला है ECS T10 Portugal का मैच नंबर 65 और मैच जो है सेम वेन्यू पर खेला जाएगा। सबसे जरूरी काम क्या है भाइयों कि अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है ना, तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट सारी की सारी यहीं पर मिलने वाली है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है, एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा कमेंट सेक्शन में भी पहले कमेंट में आपको टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप बहुत ही आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हो। ज्वाइन होना जरूरी है क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट सारी की सारी यहीं पर आने वाली है, तो टेलीग्राम से आपका ज्वाइन होना बहुत ज्यादा जरूरी है। पिच रिपोर्ट की अगर मैं बात करूं तो सेम वेन्यू पर मैच खेला जाएगा, आर्टिफिशियल विकेट है तो पिच के बिहेवियर में आपको कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा। अब तक यहाँ पर चौसठ मैच हुए, छब्बीस जीते बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने, सोलह मैच चेज हुआ है, बाईस मैच नो रिजल्ट रहे, मतलब थोड़ा सा एडवांटेज है जो टीम पहले बैटिंग करती है उसको, लेकिन ज्यादा फर्क यहाँ पर नहीं पड़ेगा। एवरेज स्कोर सौ से एक सौ बीस के बीच में यहाँ पर बनता है। अब यहाँ पर अपन देख लेंगे टीम्स की लास्ट मैच के अंदर क्या प्लेइंग इलेवन थी और क्या इनका बैटिंग ऑर्डर खेला था। तो पहले बात करेंगे ओइराज सीसी की टीम की। तो ओइराज सीसी की जो टीम है ना, इनकी तरफ से अगर आप देखो लास्ट मैच में ओपन किया डेनियल डोयल क्ले ने, फिर इनके साथ में Brandon Badenhorst, Conrad Greenshield, Miguel Stoman, Lakshman यहाँ से Lakshan Weerakoon, Girish Singh, Junaid Khan, Arslan Naseem, Diego Mendonca, Alex Messi और ताज मोहम्मद। तो ये इनकी टीम का लास्ट मैच के अंदर प्लेइंग इलेवन था विद बैटिंग ऑर्डर। अब यहाँ पर ना इन सभी प्लेयर्स के अपन इसी बैटिंग ऑर्डर के साथ में स्टैट्स भी देख लेंगे, जिससे अपन को क्लियर हो जाएगा कि कौन से प्लेयर अपने लिए इंपॉर्टेंट है और कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट नहीं है। इनकी टीम ने जो पांच मैचेस खेले ना, पांचों के पांचों मुकाबले इनकी टीम जीती है, तो आप समझ सकते हो कितनी स्ट्रॉन्ग इनकी यहाँ पर टीम है। ओपन कौन कर रहा है? डेनियल डोयल क्ले और यहाँ से ब्रेंडन बेडन होस्ट। अभी जो वेस्टर्न सील्ड टी टेन के मैच हुए थे वहां पर डेनियल डोयल क्ले बिल्कुल फ्लॉप गया था, लेकिन ये एक छोटे लेवल की सीरीज है और यहाँ पर ये अच्छा करता है। चार है, अड़तालीस नो डाउट है, पांच है, पैंसठ नो डाउट है, पैंतीस नो डाउट है, बिल्कुल टीम में होना चाहिए। ब्रेंडन बेडन होस्ट है, ये बैटिंग के साथ साथ आपको बॉलिंग भी देगा। लास्ट के जो पांच मैचेस इसने खेले हैं वहां पर इसके नाम विकेट एक है और बल्ले से यहाँ पर बानवे not out, पैंतीस not out, zero, जीरो और बीस नॉट आउट है। काफी बढ़िया रिकॉर्ड है बैटिंग बॉलिंग दोनों से। कॉनराड ग्रीनशील्ड है, बॉलिंग तो इसने सिर्फ पहले मैच में करवाई, लेकिन बैटिंग ये बहुत अच्छी कर रहा है। आप देखो आठ रन जीरो विकेट, नौ बैटिंग, चालीस नब्बे नौ बैटिंग है। मिगल स्टोमन है, ये भी बैटिंग और बॉलिंग दोनों चीजें पहले कर रहा था, लेकिन लास्ट के मैच में बैटिंग बॉलिंग इसको नहीं मिली है। चार मैच में इसके नाम छह विकेट है, बल्ले से यहाँ पर छह और सत्ताईस रन की पारी है। लक्षण वीराकून है, इसको भी देखो बहुत कम बॉलिंग मिलती है। आप देख सकते हो पांच मैच में दो ओवर डाले, दो विकेट है, और बल्ले से अगर देखोगे तो सैंतीस है, नौ बैटिंग है, जीरो है, एक नॉट आउट है, कोई खास रिकॉर्ड यहाँ पर है नहीं। गिरीश सिंह का भी आप देख सकते हो सिर्फ एक मैच में बैटिंग आई है, ग्यारह रन है, बॉलिंग अभी ये करवा नहीं रहा तो उतना इंपॉर्टेंट यहाँ पर नहीं रहेगा। तो यहाँ पर जो ओइरास की टीम के पहले छह प्लेयर है ना प्लेइंग इलेवन के, उनमें से इंपॉर्टेंट प्लेयर है डेनियल डोयल क्ले है, ब्रेंडन बेडन हॉस्ट है, कॉनराड ग्रीनशील्ड है और यहाँ से मिगल स्टोमन है। ये जो चार प्लेयर है पहले छह में से, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पर रहने वाले हैं। नेक्स्ट जो प्लेयर है इनके प्लेइंग इलेवन के, उनकी बात करें तो फिर आएंगे यहाँ से जुनैद खान, जो कि आपको दो ओवर की बॉलिंग जरूर देंगे। पांच मैच में दस ओवर डाल के चार विकेट है, अच्छा बॉलर है, कंसिस्टेंटली अपने दो ओवर यहाँ पर डालता है। अरसलान नसीम है, पांच मैच में दो ओवर डाले, विकेट कोई नहीं है, बहुत कम बॉलिंग मिल रही है, छोड़ के चल सकते हो। डिगी यहाँ से डिगो मेंडोंका है, इसके नाम तीन मैच में तीन ओवर डाल के तीन विकेट है। बॉलिंग भले ही कम मिल रही हो लेकिन जब भी मिलती है परफॉर्मेंस अच्छा देता है। एलेक्स मेसी है, तीन मैच में सात विकेट है, और ताज मोहम्मद है, चार मैच में यहाँ पर छह विकेट्स हैं, काफी अच्छी बॉलिंग करा रहे हैं। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन है? देखो जुनैद खान बहुत इंपॉर्टेंट है, एलेक्स मेसी है और ताज मोहम्मद है। उसके अलावा अगर इनकी टीम पहले यहाँ पर बॉलिंग कर रही है तो आप डीगो मेंडोंका को भी टीम में रख सकते हो, अदरवाइज आप इनको ड्रॉप भी कर सकते हो। लेकिन छह से सात प्लेयर तो मैं इनकी टीम में से जरूर रखूंगा क्योंकि इनकी टीम स्ट्रॉन्ग भी बहुत ज्यादा है। अब देख लेंगे इनके बेंच के प्लेयर्स के स्टेट्स और स्टार्टिंग डेथ ओवर्स। तो ये सब इनके बेंच के प्लेयर्स के स्टेट्स हैं। इनकी तरफ से अगर आप देखोगे लास्ट मैच में पावर प्ले में आए जुनैद खान, ताज मोहम्मद और डेथ के अंदर यहाँ पर आए थे अरसलान नसीम, ताज मोहम्मद और एलेक्स मेसी यहाँ पर डेथ के अंदर बॉलिंग करवाने आए थे। तो ये तो बात हो चुकी है ओइरास सीसी की टीम की। अब बात करेंगे अपन यहाँ पर दूसरी टीम यानी कि फ्रेंडशिप सीसी की टीम की, जो कि उतनी स्ट्रॉन्ग टीम नहीं है। इनकी तरफ से ओपन किया था मोहम्मद अशाद और अशरफुल रूपू ने, फिर आए राजू मियां, बदरुल हैदर, इम्तियाज राणा, मोहम्मद अल अमीन, अब्दुल मोटिन, सब्बीर अहमद, मुस्तफिजुर रहमान, अबू सुफियान रुबेल और साजिद हुसैन, सज्जाद हुसैन। तो ये इनकी टीम का लास्ट मैच के अंदर प्लेइंग इलेवन था विद बैटिंग ऑर्डर। अब यहाँ पर इन सभी प्लेयर्स के इसी बैटिंग ऑर्डर के साथ में स्टैट्स भी देख लेंगे। चार मैचेस इनकी टीम खेली है, दो जीती है, एक हारी है, एक मैच इनका नो रिजल्ट रहा है। ओपन कौन करेगा? मोहम्मद अशाद और उनके साथ में आएंगे अशरफुल रूपू। मोहम्मद अशाद के नाम आप देखो चौवालीस जीरो विकेट है, छह नोट आउट है, आठ है, चौबीस है, मतलब कुछ अच्छी पारियां इसने खेली हैं। अशरफुल रूपू वैसे तो अच्छा प्लेयर है लेकिन अब तक तीनों मैच कुछ खास गए नहीं है, दस छह दो है, राजू मियाँ के नाम पे अगर आप देखो तो एक नो बैटिंग पैंतीस सात, मतलब एक पैंतीस की अच्छी पारी है, उसके अलावा कुछ खास किया नहीं है। ग्रैंड लीग में चाहो तो रोटेट कर सकते हो। बदरुल हैदर मैंने आपको शुरू से बोला है ऑलराउंडर प्लेयर है, इंपॉर्टेंट रहेगा। चार मैच में पांच ओवर डाल के एक विकेट है और बल्ले से सात हैं, छत्तीस हैं और तीस हैं, काफी बढ़िया रिकॉर्ड है इसका बल्ले से भी। इम्तियाज राणा एक वैसे तो मेन काम इसका बॉलिंग है, लेकिन लास्ट मैच में इसको बॉलिंग नहीं मिली है। चार मैच में चार ओवर डाल के दो विकेट इसके नाम है और बल्ले से यहाँ पर दो है, बत्तीस है और छत्तीस है, तो बैटिंग से भी इसका कंट्रीब्यूशन आया है। मोहम्मद अल अमीन है zero no batting चौदह not out ग्यारह not out है। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन रहेगा अपने लिए? इंपॉर्टेंट रहेंगे मोहम्मद अशाद हैं, यहाँ से आप देखोगे तो यहाँ से बदरुल हैदर हैं और यहाँ से इम्तियाज राणा। पहले छह में से ये जो तीन प्लेयर है फ्रेंडशिप सीसी की टीम की तरफ से, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ये चीज आप ध्यान में रख के चलेगा। नेक्स्ट जो प्लेयर है इनके प्लेइंग इलेवन के उनकी बात करें तो नंबर सात पे आने वाले हैं इनकी तरफ से अब्दुल मोटिन, जिनके नाम अगर आप देखोगे तो चार मैच में चार ओवर डाल के चार विकेट है। तो अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग कर रही है रख सकते हो, अदरवाइज कोई जरूरत नहीं है। दोनों मैच में जीरो पे आउट हुए हैं शब्बीर अहमद। मुस्तफिजुर रहमान है, चार मैच में छह ओवर डाल के एक विकेट है, ग्रैंड लीग में यूज कर सकते हो। अबू सुफियान रुबेल है, तीन मैच में दो विकेट है। ये पावर प्ले में बॉलिंग कराएगा और पावर प्ले में सामने Daniel Doyle Clay, Brandon Badenhorst, Conrad Greensill जैसे प्लेयर आएंगे तो उतना आसान होगा नहीं इसके लिए। यहाँ से सज्जाद होसीन है, चार मैच में पांच विकेट है। तो देखो बॉलर इनके ठीक ठाक है, लेकिन सामने आप अपोनेंट देखो ना किस लेवल का है। तो अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग कर रही है तब तो आप यहाँ से सज्जाद होसीन और यहाँ से अब्दुल मोटिन जैसे प्लेयर को रख सकते हो। अगर बाद में इनकी टीम बॉलिंग कर रही है ना तो मैं बॉलर इनका नहीं रखूंगा, ये चीज आप ध्यान में रखना। रीजन बहुत सिंपल है, क्योंकि अगर इनकी टीम ने 120 के समथिंग भी रन स्कोर किए ना तब भी वो इजीली चेस कर लेंगे। तो जब इनकी टीम सेकंड बॉलिंग करेगी तब मैं इनके ज्यादा बॉलर यहाँ पर पिक नहीं करूंगा। स्टार्टिंग ओवर को डालेंगे यहाँ से ए, ए सुफियान रुबेल, बदरुल हैदर, एम रहमान और डेथ के अंदर भी यही आए थे, ए सुफियान रुबेल, बी हैदर और ए मोटिन यहाँ पर डेथ के अंदर बॉलिंग करवाने आए थे। एनालिसिस वाला जो पार्ट इस मैच का हो चुका है कंप्लीट। चलेंगे डेमो टीम की तरफ। उससे पहले टेलीग्राम चैनल से जुड़ना जरूरी है। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में टॉप पर पिन किया हुआ आपको मिल जाएगा, तो जल्दी से जाकर आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है। अभी के लिए डेमो टीम के अंदर अगर आप देखोगे तो विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने रखा है गिरीश सिंह को, क्योंकि ज्यादा ऑप्शन है नहीं। बैटिंग सेक्शन से रखा है डेनियल डॉयल के लिए कॉनराड ग्रीनसेल्ड और यहाँ से रखा है अब्दुल मोटिन को रखा है, यहाँ से बदरुल हैदर, बी बैडन होस्ट, यहाँ से ताज मोहम्मद, सजाद हुसैन, जुनैद खान, यहाँ से इम्तियाज राणा और एम एस सी को मैंने अभी के लिए पिक किया हुआ है। Captain B Badenhorst vice captain यहाँ से डेनियल डॉयल क्ले हैं, लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम मिलेगी टेलीग्राम पे, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।